नमस्कार दोस्तों, आप सभी का India Speaks में हार्दिक स्वागत है। धान के खेत में पड़ा मिला शव, क्षेत्र में मचा हड़कंप। सूचना पर मौके पर पहुंचे थाना अध्यक्ष अचल कुमार मयफोस के साथ मृतक नंदलाल मानसिक रूप से कमजोर था, जो कई कई बार अपने घर से 15 से 20 दिन तक गायब रहता था और अपने आप अपने घर वापस आ जाता था। आप तस्वीरों में बिल्कुल साफ देख रहे हैं कि धान के खेत में पड़ा है शव। बिलसंडा नगर में आज सोमवार को क्षेत्र के ग्राम राठ के पास मृतक नंदलाल पुत्र मूलाराम निवासी ग्राम राठ थाना बिलसंडा जनपद पीलीभीत उम्र करीब अड़तीस वर्ष आज नरेंद्र तिवारी के धान के खेत में पड़ा मिला शव करीब 12 से 14 दिन पूर्व का लगता है। मृतक नंदलाल मानसिक रूप से कमजोर था, जो घर से कई बार 15-20 दिन गायब रहता था और वह अपने आप आ जाता था। परिजनों ने पुलिस को पंचायत नामे के लिए तहरीर दी है। अभी किसी पर कोई आरोप प्रत्यारोप नहीं लगाया है। मौके पर शांति व्यवस्था है। शव को पोस्टमार्टम हेतु जिला मोर्चरी पीलीभीत भेजा गया है। रिपोर्टर राजेंद्र वर्मा, बिलसंडा।